Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Infosys की, जो कि US के Hall of Fame Open ATP tournament के Title sponsor और डिजिटल पार्टनर होंगे। तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या करंट प्राइस पे आपको Infosys का शेयर लेना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए कि भाई Infosys करती क्या है, तो Infosys भारत में बेस्ड एक multinational IT company है जो कि बिजनेस consulting, IT और outsourcing services प्रोवाइड करती है। इनको Pune में फाउंड किया गया था और इनका हेडक्वार्टर Bangalore में है। और TCS के बाद अगर रेवेन्यू वाइज देखा जाए तो ये second largest Indian IT company है। और Forbes की जो ग्लोबल 2000 ranking आती है उसमें जो 2021 की रैंकिंग थी उसमें जो इसकी रैंकिंग थी वो थी 492। और 24 अगस्त 2021 को Infosys चौथी ऐसी कंपनी बन गई थी भारत की जिसका कि market capitalization 100 billion US dollar को क्रॉस कर गया था। आप यहाँ पे देख सकते हैं आज की डेट में चार ऐसी कंपनीज हैं जिनका कि मार्केट capitalization सौ डॉलर, सौ बिलियन US डॉलर से ज्यादा है। पहले नंबर पे रिलायंस जिसका कि 212 बिलियन US डॉलर के आसपास मार्केट capitalization है, फिर TCS, HDFC bank और Infosys. पांचवें नंबर पे रैंकिंग आती है हिंदुस्तान यूनिलीवर की जिनका कि मार्केट capitalization अभी 70 बिलियन US डॉलर से भी कम है, तो उसको काफी टाइम लगेगा। हालांकि यहाँ पे आप एक और नाम देख सकते हैं, जब LIC का IPO आएगा तो वो भी इस लिस्ट में शामिल हो जाएगी। तो पांच ऐसी कंपनीज हो जाएंगी भारत की जिनका कि market capitalization 100 billion US dollar से ज्यादा होगा। और अब अगर क्विकली बात की जाए कि भाई ये Forbes की ग्लोबल 2000 ranking क्या है, तो Forbes जो है वो हर साल जो दुनिया भर की टॉप 2000 कंपनीज होती हैं उनको रैंक करता है। और ये जो रैंकिंग है ये सेल्स, प्रॉफिट, असेट और मार्केट वैल्यू के मिक्सचर से की जाती है। तो इसमें जो 2021 की रैंकिंग थी उसमें आप देख सकते हैं कि रिलायंस इंडस्ट्रीज जो कि भारत की कंपनी है उसकी फिफ्टी फिफ्थ रैंक थी, उसके बाद SBI की 110वीं रैंक थी, उसके बाद HDFC bank, ICICI bank, HDFC limited, TCS, Larsen and Toubro, Kotak Mahindra bank, ये सभी थे जो कि Infosys से आगे थे, लेकिन यहाँ पे Infosys की 492 रैंक थी। और अगर आप दुनिया की कंपनीज की बात की जाए कि भाई दुनिया में टॉप कंपनीज कौन सी हैं, तो पहले नंबर पे आती है ICBC चाइना की जो कि नंबर वन है Forbes की 2000 ranking के हिसाब से। दूसरे नंबर पे JP मॉर्गन चेस, फिर वॉरेन बुफे की Berkshire Hathaway, China construction bank, Saudi Arabian oil company Saudi Aramco पांचवें नंबर पे आती है और छठे नंबर पे आती है एप्पल। और अब अगर बात की जाए कि भाई international tennis hall of fame क्या है, तो ये एक non-profit organization है जिसका कि गोल है दुनिया भर में जो टेनिस का स्पोर्ट है उसको preserve करना, उसको celebrate करना और उसके लिए लोगों को inspire करना। और इनकी जो लोकेशन है वो है रोड आइलैंड जो US में न्यूपोर्ट में है, वहां पे लोकेटेड है। और एसेंशियली आप बोल सकते हैं कि एक टेनिस म्यूजियम है, इसके अलावा हिस्ट्री ऑफ टेनिस का रिपोजिटरी है।
ये हर साल एक एनुअल टेनिस टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करते हैं, होस्ट करते हैं, जो कि विंबलडन के बाद खेला जाता है। और इसके अलावा ये टेनिस के जो प्रोफेशनल्स हैं उसमें टेनिस प्लेयर्स हो गए, ऑफिशियल हो गए और इवन ऑथर और जर्नलिस्ट जो कि अपनी लाइफ टाइम स्पेंड करते हैं टेनिस को ट्रैक करने में, उनको ये इंडक्ट यानी कि ऑफिशियली इंक्लूड करते हैं हॉल ऑफ फेम में। और अब अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो जो Infosys के टाई अप हैं hall of fame open tennis tournament के साथ वो स्ट्रॉन्गर हो रहे हैं, क्योंकि जुलाई 11 से जुलाई 17 तक ये हर साल खेला जाता है US में, और अब से इसको बोला जाएगा Infosys hall of fame open, यानी कि ये इसके Title sponsor होंगे। और Infosys hall of fame open की बात की जाए तो ये इकलौता US का टूर्नामेंट है जो कि ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है, क्योंकि आप जानते होंगे जो US ओपन है वो हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है। और इसके अलावा Infosys इंटरनेशनल जो हॉल ऑफ फेम है उसके ऑफिशियल डिजिटल पार्टनर भी होंगे, और इस पार्टनरशिप के अंतर्गत ये जो टेनिस रिपोजिटरी है उसको डिजिटाइज करने में हेल्प करेंगे ताकि जो ओवरऑल एक्सपीरियंस है फैंस का वो बेटर हो सके। और Infosys की अगर अलग से बात की जाए तो ये ऑलरेडी इनकी डिजिटल पार्टनरशिप है ATP टूर के साथ, ऑस्ट्रेलियन ओपन और रोलैंड गैरोस यानी कि जो फ्रेंच ओपन है, इन सब के साथ ऑलरेडी ये डिजिटल पार्टनरशिप है और इससे जो टेनिस एक्सपीरियंस है फैन का उसको ट्रांसफॉर्म करने में हेल्प मिली है। और अब अगर बात की जाए कि क्या कोई और कंपनी भी है जो कि टेनिस के साथ एसोसिएटेड है, तो डेफिनेटली Infosys पहली कंपनी नहीं है जो कि किसी टेनिस टूर्नामेंट के Title sponsor बन रहे हैं। इससे पहले टाटा ओपन महाराष्ट्र जो कि Pune में हर साल फरवरी में खेला जाता है, वो पहले कुछ उन टूर्नामेंट्स में था जिसमें कि इंडियन कंपनी Title sponsor बनी थी। इसके अलावा Kingfisher airline tennis open जो कि एक इवेंट होता था मुंबई में खेला जाता था, इसमें किंगफिशर 2006 और 7 में ये ऑनर प्राप्त हुआ था किंगफिशर को। हालांकि ये दो साल इंडिया में हुआ, उसके बाद इसका नाम बदल दिया गया और ये इंडिया से बाहर होने लगा। और इसके अलावा लेकिन Infosys की बात की जाए तो ये आ, इनके जो टाई अप हैं ATP के साथ वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, डीपर हैं, क्योंकि ये अब इनके Title sponsor के साथ साथ ऑफिशियल डिजिटल पार्टनर भी होंगे। और अब अगर बात की जाए कि क्या हमें करंट प्राइस पे Infosys का शेयर लेना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर इसकी पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो तीन साल में 156 परसेंट से ज्यादा की रिटर्न है, पिछले एक साल में 33 परसेंट की, और पिछले एक वीक में भी इनका शेयर 6 परसेंट से ज्यादा भागा है, जबकि दूसरी कंपनीज के शेयर काफी गिर रहे हैं। इसमें Infosys ने अभी भी अच्छा किया है और ये ज्यादा नहीं गिरा है, तो ओवरऑल बहुत ही स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस रही है। इसके अलावा ये डिविडेंड भी अच्छा देते हैं, इस साल में ऑलरेडी ये तीस रुपए का डिविडेंड दे चुके हैं। और ओवरऑल इनकी अगर डिविडेंड यील्ड की बात की जाए तो 1.5 परसेंट के आसपास है, तो वो भी काफी अच्छी है।
और अगर शेयर खान की रिपोर्ट के हिसाब से 3 मार्च को इसका जो टारगेट है वो तेईस सौ रुपए का दिया गया था और जो टिकर टेप के प्रेडिक्टिव एनालिसिस है उसके हिसाब से भी इसका टारगेट प्राइस 2200 के आसपास आसपास आता है। हायर साइड पे 2480 और लोअर साइड पे 1638। तो अभी जो कल की क्लोजिंग हुई है वो 1826 पे हुई है, उस हिसाब से अभी अपने एवरेज टारगेट प्राइस से काफी नीचे पे अवेलेबल है, तो प्राइसिंग काफी अट्रैक्टिव है। और अगर इसके फंडामेंटल और पीयर्स एनालिसिस को देखा जाए तो one of the large cap company है, सात सौ सड़सठ लाख से भी ज्यादा करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। हालांकि इसकी कंपैरेटिव टू दूसरी जो IT companies हैं उसमें इनका जो वैल्यूएशन है थोड़ा सा हायर साइड पे लगता है, स्पेशली अगर हम Wipro, एचसीएल या टेक महिंद्रा से कंपेयर करें। लेकिन ऑब्वियसली Infosys एक अलग लीग में है। इसका जो रियल कॉम्पिटिटर है वो TCS है, क्योंकि ये काफी बड़ी है, इनकी ब्रांड वैल्यू है, तो उस हिसाब से अगर TCS से कंपेयर किया जाए तो इनका वैल्यूएशन अभी भी अट्रैक्टिव लगता है। और रिटर्न ऑन इक्विटी आप 25% से ज्यादा की है, प्रॉफिटेबल कंपनी है और डेट फ्री कंपनी है, तो इसके फंडामेंटल बहुत ही सॉलिड लगते हैं और कंपनी का जो शेयर प्राइस है अभी भी काफी अच्छा है। तो मुझे काफी इस कंपनी पे विश्वास है, तो करंट प्राइस पे या किसी भी करेक्शन पे इसको लॉन्ग टर्म के लिए लिया जा सकता है, ये आपको बहुत ही अच्छी रिटर्न दे सकती है। हालांकि वीडियो क्लोज करने से पहले मैं हमेशा की तरह डिस्क्लेमर दूंगा कि जो भी व्यूज थे वो मेरे पर्सनल थे। अगर आप किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपनी फर्दर रिसर्च कीजिए, उसके बाद अगर वो ठीक लगता है तभी आप उसमें इन्वेस्ट कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.